हलो दोस्तों आप सभी का मेरे चनल में स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं ओर्स और रागी का रोटी जो आपने पहले कभी नहीं काया होगा ओर्स और रागी जल्दी डाइजस्ट होता है फाइबर और प्रोटीन से बरपूर होता है और डाइबटीज कंट्रोल करता है और वेट लॉस के लिए बहुत मददकार है यह बनाने में आसान, सौफ्ट और खाने में टेश्टी होता है एक बार खायोगे तो बार बार खाने क का मन करता है तो चलो दोस्तों ये रोटी कैसे बनाते देखेंगे इसे बनाने के लिए मैंने एक कप ओड्स को तीमी आज पे अलके से गरम किया है उसे बाद में ग्रैंडर में डालके पौडर बनाया बर्तन में एक कप पानी डालके और उसमें स्वाद अनुसार नमक डालके अच्छी तरह उबाल लीजे पौडर के या ओड्स को एक बर्तन में निकाले और एक कप प्रागी का आटा डाल दीजे दोनों को अच्छी तरह मिला लीजे और टेश के लिए एक चमच जीरा पौडर डाल दीजे और अच्छी तरह मिला लीजे गरम किया हुआ नमकिन पानी को धीरे धीरे से इस आटे में डालके एक पैचूला नेतर चमच से मिक्स किजे क्यूंकि पानी गरम रहते है बाद में इसको हाथ से अच्छी तरह मलके एक डफ बना लीजे इस डफ को लंबा रोल बनाके उसमें से मेडियम सैज का गोले बना लीजे एक गोले को रागी नई तो रैस आटा लगाके रोटी जैसा बे लीजे इसको आप कितना पतला चाहिए उतना पतला बे लीजे इस रोटी को गरम किया हुआ तवे पे डाल दीजे और एक कपड़े से पानी लगा लीजे पानी लगाने से रोटी सौट बनता है और अच्छी तरह से पूलता है रोटी को दोनो तरब से अच्छी तरह से सेक लीजे रोटी पलटने के बाद एक कपड़े से साइड में थोड़ा थोड़ा दबाते जाईए उससे रोटी अच्छी तरह फुल जाएगा रोटी अच्छी तरह सेखने के बाद उसका कलर भी बहुत बढ़िया दिखता है यह देखे कैसे फुल रहे है रोटी पोर्स और रागी का रोटी देखिए कैसे सॉफ्ट बना है अब मैं इसे तोड़के दिखाती हूँ देखिए उसका पदर कैसे कुलता है यह बहुती पतला बना है और खाने के लिए तो बहुती टेश्टी है यह रेसिपी आपका फैमिली और दोस्तों में सेर कीजिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्काइब कीजिए बेल आइकॉन दबा दिए ताकि मेरी नए रेसिपी आपको पहले मिले यह वीडियो अन तक देखने के लिए आप सबी को धन्यवाद